ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल Inspiration of Prerna में।
सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबिके गौरी नारायणी नमस्तुते। सबका मंगल करने वाली देवी, सबका भला करने वाली देवी, माता माता दुनिया की माता के नौ दिन, नवरात्र के नौ दिन आरंभ हो रहे हैं और नवरात्र में बहुत सारे छोटे-छोटे उपाय किए जाते हैं जिससे कि आपके घर में खुशियाँ बनी रहें, आपके घर से हर तरह के संकट, हर तरह की नेगेटिविटी दूर रहे। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक बहुत ही सरल उपाय जिसे आपको नवरात्र के पहले दिन को करना है, जिसको करने से आपके घर से हर तरह का मंगल दूर होगा, आपके घर में खुशियाँ बनी रहेंगी, आपके घर में माता अपने छोटे-छोटे चरणों से चलकर आएंगी और सदैव के लिए आपके घर में स्थायी रूप से स्थापित हो जाएंगी। तो इसके लिए आपको करना क्या है कि नवरात्र के पहले दिन आपको अपने घर के दरवाजे को, मुख्य द्वार को बिल्कुल साफ सुथरा कर लेना है। हर वक्त साफ सुथरा करके रखना है पूरे नवरात्र भर, और ख़ास तौर पर पहले दिन जब आप माता को अपने घर में आमंत्रण देते हैं, किसी भी देवी देवता को आमंत्रण देते हैं, आपके घर में छोटी सी छोटी कथा पूजा हो तो भी आपको अपना मुख्य द्वार सबसे पहले बिल्कुल साफ सुथरा कर लेना चाहिए, क्योंकि ऐसी मान्यता है, शास्त्रों में ऐसा बताया गया है कि आपके घर का मुख्य द्वार जितना सुंदर सजा धजा रहता है, देवी देवता उतनी जल्दी आपकी पूजा से प्रसन्न होते हैं और उनका आपके घर पर आगमन होता है और वो स्थायी रूप से आपके घर में बस जाते हैं। तो नवरात्र के पहले दिन अपने मुख्य द्वार को बिल्कुल साफ सुथरा कर दें, वहाँ पर पानी डाल के बिल्कुल धो दें, सारी नेगेटिविटी को अपने घर से बाहर कर दें। इसके साथ साथ आपको अपने दरवाजे पर तोरण जरूर लगाना है। अगर हो सके तो अशोक के पत्ते का तोरण लगाएं। ऐसी मान्यता है, शास्त्रों में ऐसा बताया गया है कि अशोक के पत्ते अगर सूख भी जाते हैं तो भी वो नेगेटिव वाइब्स यानी कि नकारात्मक ऊर्जा नहीं देते, वो पॉजिटिव वाइब्स यानी कि सकारात्मक ऊर्जा ही देते हैं।
अगर हो सके तो अपने दरवाजे पर, अपने मुख्य द्वार पर रंगोली ज़रूर बनाएं। रंगोली बनाना बहुत ही शुभ माना जाता है।
इसके साथ साथ आपको करना क्या है कि आपको क्या करना है, आपको अपने मुख्य द्वार पर कुम
कुमकुम में देसी घी मिलाकर सथिया बनाना है।
ऐसा करने से आपके घर से हर तरह के संकटों का अंत हो जाएगा, आपके घर से दरिद्रता का अंत हो जाएगा, आपके घर से लड़ाई झगड़े का अंत हो जाएगा, आप हर तरह के संकटों से, हर तरह के कष्टों से दूर रहेंगे।
तो नवरात्र के पहले दिन साफ सफाई करने के बाद, अपने मुख्य द्वार को सुसज्जित करने के बाद उस पर एक सथिया ज़रूर बना दें। ऐसा करने से आपके घर से, आपकी ज़िंदगी से हर तरह के कष्टों का अंत होगा। धन्यवाद। राधे राधे। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।